आप लोग देखते हैं कि किसी ना किसी राज्य में हर साल आपकी विधानसभा चुनाव होते रहते हैं। और अगर आपके राज्य की बात करें तो आप देखते होंगे कि हर पांच साल में आपके यहाँ भी विधानसभा के चुनाव होते हैं, या फिर आप देखिए लोकसभा के चुनाव भी हर पांच साल में होते हैं, पहले भी हो सकते हैं। अगर आप देखिए विधानसभा या लोकसभा भंग हो जाती है तो, या फिर आप देखिए किसी व्यक्ति की डेथ हो जाती है, मौत हो जाती है, तो छह महीने के अंदर चुनाव करवाना होता है, जिसे आप लोग उपचुनाव करवाते हैं। ये सब चुनाव करवाता कौन है? Election commission of India, भारतीय निर्वाचन आयोग। तो इसके बारे में मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास होना चाहिए। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विस यानी कि UPSC, ias की बात कर लीजिए, या फिर आप लोग स्टेट PCS की बात कर लीजिए। और जब स्टेट PCS कहते हैं तो उसमें आप देखते हैं कि सिविल सर्विस की तरह आपके राज्यों में भी PCS का एग्जाम होता है। एमपी में MPPSC, बिहार में BPSC, यूपी में uppcs, Chhattisgarh PCS, Rajasthan PCS, इनकी बात हो जाती है। या फिर आप देखिए वनडे एग्जाम होते रहते हैं, सेंट्रल लेवल पर SSC, Bank, Railway के होते रहते हैं। और आप देखिए राज्यों में आएंगे तो शिक्षक भर्तियां, पुलिस कांस्टेबल, एसआई, दरोगा, पटवारी, इस तरह के अनेकों एग्जाम होते हैं। इनमें डायरेक्ट क्वेश्चन ही इससे पूछे जाते हैं। और पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए आप लोग, हर साल एक दो क्वेश्चंस किसी ना किसी एग्जाम में जरूर आते हैं। और एक संवैधानिक संस्था है। अब आप लोग कहते हैं कि संवैधानिक संस्था कहने का मतलब क्या होता है? कोई अगर संवैधानिक संस्था है तो संविधान के किसी ना किसी अनुच्छेद में उसकी स्थापना की बात की जाती है। भारतीय निर्वाचन आयोग, जिसे आप आमतौर पर आप लोग चुनाव आयोग के नाम से जानते हैं, एक स्वायत्त संवैधानिक निकाय है जो भारत में संघ और राज्य चुनाव प्रक्रियाओं का संचालन करता है। अगर हम लोग चुनाव आयोग की स्थापना की बात करें तो 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी संविधान के अनुसार, और 25 जनवरी को आप लोग राष्ट्रीय मतदाता दिवस भी मनाते हैं। अगर हम लोग इसके सचिवालय यानी कि हेडक्वार्टर की बात करें तो नई दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा। यह देश में लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव का संचालन करता है। और इसका राज्यों में पंचायत और नगरपालिकाओं के चुनाव से कोई संबंध नहीं है, और इसके लिए भारत का संविधान अलग से राज्य चुनाव आयोग का प्रावधान करता है। कहने का सीधा सा मतलब यह है कि आपके यहाँ जो पंचायतों के नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम के चुनाव होते रहते हैं ना, उससे इसका कोई लेना देना नहीं है। वो सब चुनाव कौन करवाता है? आपके राज्य में जो आप देखते हैं कि देखरेख कौन करता है, आपके राज्य में भी एक चुनाव आयोग होता होगा। उत्तर प्रदेश वालों को मालूम होगा उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग है आपके यहाँ, एमपी वालों के यहाँ एमपी मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग देखने को मिलता है, तो उन्हीं की बात हो रही है।
अगर हम लोग इसके संवैधानिक प्रावधान की बात करें तो आप देखेंगे कि भारतीय संविधान के भाग 15 को आप लोग पढ़िए। चुनाव आयोग से संबंधित कौन सा भाग है? 15। अगर आपसे डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेगा, और इसमें अनुच्छेद 324 से लेकर 329 तक यह चुनाव से संबंधित है और इन मामलों हेतु एक आयोग की स्थापना की बात की गई है। अनुच्छेद 324 अगर आप पढ़ें तो चुनाव का अधीक्षण और निर्देशन और नियंत्रण चुनाव आयोग में निहित है। ये कौन सा आर्टिकल कह रहा है, कौन सा अनुच्छेद कह रहा है? 324 कह रहा है। अनुच्छेद 325 क्या कहता है? ये कहता है कि धर्म, जाति या लिंग के आधार पर किसी भी व्यक्ति विशेष को मतदाता सूची में शामिल ना करने और इनके आधार पर मतदान के लिए आयोग नहीं ठहराने का प्रावधान करता है। भाई कहने का सीधा सा मतलब यह है कि आप किस जाति से आते हैं, किस धर्म से आते हैं, आप किस लिंग में हैं, ट्रांसजेंडर हैं, महिला हैं, पुरुष हैं, आपको चुनाव में वोट डालने से नहीं रोका जाएगा, आपको वोट देने दिया जाएगा अगर आपके भारत के नागरिक हैं तो। अनुच्छेद 326 क्या कहता है? ये कहता है कि लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं के चुनाव वयस्क मताधिकार पर आधारित होंगे, यानी कि अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो आप लोगों का वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग वोट डालने जाते होंगे। अनुच्छेद 327 क्या कहता है? ये कहता है कि विधानसभाओं के चुनाव के संबंध में प्रावधान करने की संसद की शक्ति की बात करता है। और 328 कहता है कि ऐसे विधानमंडलों के चुनाव के संबंध में प्रावधान करने के लिए राज्य के विधानमंडलों की शक्ति की बात करता है। अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस, तीन सौ उनतीस, थ्री टू वन, तीन सौ उनतीस चुनाव मामलों में अदालत के हस्तक्षेप पर रोक लगाने की बात करता है। तो इन सभी आर्टिकल को आप लोग जरूर याद रख लीजिएगा, कंठस्थ याद रख लीजिएगा। अब अगर हम लोग चुनाव आयोग की संरचना की बात करें तो मूल रूप से आयोग में केवल एक चुनाव आयुक्त थे, केवल एक, और पहले कौन थे? सुकुमार सेन थे। लेकिन चुनाव आयुक्त संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के बाद इसे बहुसदस्यीय निकाय बना दिया गया और चुनाव आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और अन्य चुनाव आयुक्त जिन्हें राष्ट्रपति द्वारा समय समय पर चुना जाता है वे भी इसमें शामिल होंगे। और वर्तमान में अगर हम लोग इसकी बात करें तो इसमें एक तो आपका मुख्य चुनाव आयुक्त होता है, दो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं। और राज्य स्तर पर चुनाव आयोग की मुख्य निर्वाचन अधिकारी द्वारा मदद की जाती है जो ias रैंक का अधिकारी होता है। अगर हम लोग इन आयुक्तों की नियुक्ति और कार्यकाल की बात करें तो राष्ट्रपति आप देखिए मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति करता है। अगर आपसे डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछे कि मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, राष्ट्रपति करता है, प्रेसिडेंट करता है। उनका छह साल का एक निश्चित कार्यकाल होता है या फिर पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो, छह साल या पैंसठ वर्ष की आयु। यहां कहने का सीधा सा मतलब यह होता है कि मान लीजिए कि आपकी उम्र पचास साल है और आपको चुनाव आयुक्त बना दिया जाता है, तो जब तक आप लोग छह साल करेंगे आप लोग छप्पन साल के हो जाएंगे।
तो आप लोग आराम से छह साल का कार्यकाल पूरा कर पाएंगे। लेकिन मान लीजिए किसी की नियुक्ति बासठ साल की उम्र में होती है तो आप देखिए तीन साल बाद ही उसका पैंसठ साल का हो जाएगा तो उसे पद छोड़ना पड़ेगा, यानी कि उसका छह साल पूरा कार्यकाल नहीं हो पाएगा, उसके पहले ही पैंसठ साल उम्र हो जाएगी। तो कहने का सीधा सा मतलब यही है। इन्हें भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के समकक्ष दर्जा प्राप्त होता है और उन्हीं के समान वेतन और आप देखते हैं भत्ते भी मिलते हैं। और यहाँ सर्वोच्च न्यायालय की बात हुई है, वो भी संवैधानिक संस्था है और अनुच्छेद 124 के तहत उसकी स्थापना की बात की गई है और 28 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। आप देखेंगे इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र भी पैंसठ साल रखी गई है। अब बात आती है एक नियुक्ति की हो गई है तो अब निष्कासन हटाने की बात, तो वे कभी भी त्यागपत्र दे सकते हैं। अब जिसे आप देखिए जो चुनाव आयुक्त है उसे काम नहीं करना है तो जबरदस्ती थोड़ी है, वो अपना स्वयं से त्यागपत्र दे सकता है कभी भी। उन्हें उनके कार्यकाल की समाप्ति से पहले भी हटाया जा सकता है। और मुख्य चुनाव आयुक्त को संसद द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश न्यायाधीश या आप देखिए न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया की तरह ही पद से हटाया जा सकता है। तो ये भी याद रखिएगा। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जो आप देखते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया है ना, उसी के तहत इसे हटाया जा सकता है। और संविधान को सीमाएं भी है। संविधान में चुनाव आयोग के सदस्यों की योग्यता कानूनी, शैक्षणिक, प्रशासनिक या न्यायिक निर्धारित नहीं की गई है। संविधान में चुनाव आयोग के सदस्यों के कार्यकाल को निर्दिष्ट नहीं किया गया है। और आप देखेंगे कि संविधान में सेवानिवृत्त हो रहे चुनाव आयुक्तों को सरकार द्वारा किसी और नियुक्ति से वंचित नहीं किया गया है। तो इसकी कुछ सीमाएं हैं। अगर हम लोग चुनाव आयोग की शक्तियों और कार्यों की बात करें तो प्रशासनिक कार्य इसके संसद के परिसीमन आयोग अधिनियम के आधार पर देश भर में चुनाव निर्वाचन क्षेत्रों का निर्धारण करना, मतदाता सूची तैयार करना और समय समय पर संशोधित करना और सभी पात्र मतदाताओं को पंजीकृत कराना, राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना, उन्हें चुनाव चिन्ह आवंटित करना, चुनाव आयोग राजनीतिक दलों की आम सहमति से विकसित आदर्श आचार संहिता के सख्त पालन के माध्यम से राजनीतिक दलों के लिए चुनाव में समान अवसर सुनिश्चित करता है और यह चुनाव के संचालन हेतु चुनाव कार्यक्रम तय करता है, चाहे वह आम चुनाव हो या फिर उपचुनाव हो। एक आप देखें सलाहकार क्षेत्राधिकार और अर्ध अर्ध न्यायिक कार्य इसके संविधान के तहत संसद और राज्य विधानसभाओं के मौजूदा सदस्यों के चुनाव के बाद अयोग्यता के मामले में आयोग के पास सलाहकार अधिकार क्षेत्र होता है। ऐसे सभी मामलों में आयोग की राय राष्ट्रपति या राज्यपाल जिसे ऐसी राय दी गई हो के लिए बाध्यकारी होती है। इसके अलावा चुनाव में भ्रष्ट आचरण के दोषी पाए जाने वाले व्यक्तियों के मामले जो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के सामने आते हैं को इस सवाल हेतु आयोग की राय के लिए भी भेजा जाता है कि क्या ऐसे व्यक्ति को आयोग घोषित किया जाएगा, यदि हाँ तो किस अवधि के लिए।
आयोग के पास आप देखिए मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के विभाजन विलय से संबंधित विवादों को निपटाने की अर्ध न्यायिक शक्ति भी निहित होती है। आयोग के पास ऐसी, ऐसे किसी उम्मीदवार को अयोग्य घोषित करने की शक्ति है जो समय के भीतर और कानून द्वारा निर्धारित तरीके से अपने चुनावी खर्चों का लेखा जोखा कर, करने में विफल रहता है। तो ये छोटी सी कहानी है चुनाव आयोग की। अगर इससे आपकी परीक्षा में सवाल पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो मुझे लगता है कि आप लोग आसानी से उसका जवाब देने की स्थिति में पहुंच गए होंगे। और इस तरह की जो संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे वो आपकी राष्ट्रीय स्तर के हों, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हों, इनके बारे में जरूर आप लोग पढ़ लीजिएगा। इनसे आपकी परीक्षाओं में हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मैं बार-बार आप लोगों से बोल रहा हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर कम से कम 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर जरूर देखा करिएगा, उन्हें समझा करिएगा।